नमशकार अब तक की चड़्चा में हमने system software के बारे में चड़्चा की और system software के एक प्रकार operating system के बारे में विस्थार पूर्वक वर्णन किया इसके अतरिक हमने operating system द्वारा संपादित किये जाने वाले विभिन कारियों की भी चर्चा की इस lecture में हम user interface के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे इस lecture को देखने और सुनने के बाद आप user interface का विवरन कर पाएंगे आप user interface के विभिन प्रकारों की चर्चा कर पाएंगे आप user interface द्वारा संपादित किये जाने वाले कारियों का भी विरिस्तित विवरन कर पाएंगे तथा आप utility program और language translator के बीच का अंतर भी स्पष्ट कर पाएंगे यूजर द्वारा computer से इंट्रेक करने के लिए user interface का उप्योग किया जाता है जो कि operating system का एक महतुपून भाग है यूजर इंटर्फेस द्वारा संपादित किये जाने वाले कुछ अन्य महतुपून कारियों इस प्रकार है एप्लिकेशन प्रोग्राम को स्टार्ट या लॉंच करना सेकेंडरी स्टोरेज जैसे हाट डिस्ट ड्राइव को मैनेज करना फाइलों और फोल्डरों को मैनिपलेट करना तथा कम्प्यूटर को शुरक्षित तरीके से शटड़ाउन करना तीन मुख्य प्रकार के इंटरफिस हैं ग्राफिकल यूजर इंटरफिस जिसे हम GUI भी कहते हैं ग्राफिक्स या आइकनों का अप्योग करता है जो विभनेकारियों का प्रतिनिधित्व करते हैं उदहरन के लिए प्रिंट करने के लिए आइकन एक प्रिंटर की छोटी सी तस्वीर है जिस पर माउस से क्लिक किया जाता है वह प्रिंट डायलोग बॉक्स खोल देता है। प्रिंटर डायलोग बॉक्स खुलने के बाद आप अन्य कमांड चुन सकते हैं जो आपके डॉक्यमेंट को प्रिंटर पर प्रिंट होने के लिए भेजने के लिए उप्योग किया जाएगा GUI यूजर के अनुखूल इंटरफेस है जो चटिल कम्प्यूटर कमांड या प्रोग्रामिंग भाशाओं को याद करने की आवशक्ता को समाप्त करता है मेन्यू ड्रिवन इंटरफेस का अप्योग यूजर को पुल डाउन या पॉप अप मीनू के रूप में उपलब्द सभी विकल्पों को दिखाने के लिए किया जाता है कई मेन्यू ड्रिवन इंटरफेस में अब टेक्स के साथ साथ GUI आइकन भी शामिल हैं कमांड लाइन इंटरफेस में डेटा एंटर करने या इंस्ट्रक्शन को एग्जिक्यूट करने के लिए कमांड को कमांड इंटरफेस में टाइप करने के आवशक्ता होती है कमांड लाइन इंटरफेस के अनुभूती Microsoft Windows Operating System के रन इंटरफेस को खोल कर होती है जिसमें आप Operating System द्वारा निर्दिश्ट कारिक करने ही तू MS-DOS आधारित कमांड इंटर करते हैं कमांड लाइन इंटरफेस को सीखना और उसमें महरत हासिल करना एक Average Computer User के लिए सबसे जादा कथिन कारियों में से एक है कमांड लाइन इंटरफेस, प्रोग्रामिंग अप्लिकेशन तथा सिस्टम सॉफ्ट्वेर के सपोर्ट के लिए इस्तमाल किये जाते हैं अब हम यूटिलिटी प्रोग्राम के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे यूटिलिटी प्रोग्राम वह टूल है जो ऑप्रेटिंग सिस्टम को Computer System की Secondary या कम प्राथमिक्ता वाले कारियों का प्रबंधन करने में साहिता करते हैं यह कारियों ज़्यादा तर repetitive nature के होते हैं यूटिलिटी प्रोग्राम के कुछ उधारण है Antivirus Software, Backup Software, Disk Scanner, File Compression Software, File Management Software और Searching Software यूटिलिटी प्रोग्राम अक्सर Computer के बूट होने के साथ ही Memory में लोड हो जाते हैं और यूजर को बगेर अपनी उपस्तिती दर्ज कराए Background Application प्रोग्राम के साथ Execute होते रहते हैं आपको उनकी उपस्तिती का तब तक पता भी नहीं चलता जब तक वे आपको Virus Detected जैसे कोई संदेश प्रेशित नहीं करते तब ही उप्योग करता को उप्योग कारवाई करने के लिए इंटरफेस के द्वारा आवशक कारवाई करने के आवशकता होती है यूटिलिटी प्रोग्राम अक्सर कम्प्यूटर के बूट होने के साथ ही मेमोरी में लूड हो जाते हैं और यूजर को बगएर अपनी उपस्तिती दर्ज कराए Background Application प्रोग्राम के साथ साथ execute होते रहते हैं अक्सर आपको उनकी उपस्तिती का तब तक पता भी नहीं चलता जब तक वे आपको virus detected जैसे कोई संदेश प्रेशित नहीं करते तभी उप्योग करता को उप्योग कारवाई करने के लिए इंटरफेस के द्वारा आवशक कारवाई करने की आवशकता होती है Language Translator एक ऐसा प्रोग्राम है जो प्रोग्राम के source code को machine code या object code में बदल दे ताकि computer उसे समझ कर आवशक कारवाई कर सके प्रोग्राम के source code को object code में अनुवात करने का मुख्योग देश प्रोग्राम को machine language में बदलना है ताकि computer द्वारा उसे समझ कर वांशित प्रिणाम उत्पन कर सके Language Translator की कुछ प्रचलित उधारण है compiler और interpreter compiler एक computer program है जो किसी program के source code को एक ही बार में object code में तबदील कर देता है जबकि interpreter program का एक set है जो application program के source code को line by line करनोट करता है अब तक की चर्चा में हमने जाना कि user interface क्या होता है तथा वे कितने प्रकार के होते हैं इसके अलावा हमने user interface द्वारा संपादित किये जाने वाले कारियों की चर्चा भी की इसके अलावा हमने utility program और language translator के बारे में भी जाना अगले वीडियो में हम application software के बारे में चर्चा करेंगे नमस्कार